नमस्कार दोस्तों सट्रा तारिक की मीटिंग थी जो एजी एम थी उसमें एक और विशे पर चर्चा हुई थी वो है CEO की अपॉइंट्मेंट यान के Chief Executive Officer की अपॉइंट्मेंट को लेकर क्योंकि अधिक्ता रिदिकारी जो हैं वो Senior Positions पर हैं अपने अपनी स्टेट में Senior Positions पर हैं और बहुत ज़्यादा समय नहीं दे सकते हैं और क्योंकि STFI अपने आपने एक बहुत बड़ा संगठन है देश का सबसे बड़ा खिल संगठन कह सकते हैं हम और उसके विए जो हैं वो फूल टाइम कोई ना कोई शक्स चाहिए जो सारे काम को समभाल सके और वो शक्स भी ऐसा होना चाहिए जो Office Staff का ना होकर तोड़ा समझदार इनसान चाहिए जो इन सब चीजों को समझता हो स्पोर्स मैनेजमेंट को समझता हो स्टेट गॉवंनेट के डिपार्टमेंट्स चों के मैं और पूरा समय तो कम्यूनिकेशन कर सके सभी राज्यों से और प्रॉपर प्लैन कर सके तो के लिए चीफ एग्जेगुटिव ऑफिसर की जरूरत पड़ेगी फूल टाइम कोई ना कोई अधिकारी चाहिए उसमें और इस सीयो की अभी कश्मा कश्च चल रही है कुछ लोग चाहते हैं कुछ लोग नहीं चाहते हैं चीफ एग्जेगुटिव ऑफिसर यानि सीयो को लेकर हमारे मन में थ्वड़ा सा संशेज जरूर है उसका एक कारण है कि अगर हम सीयो की बात करें तो एस जीफ़ाइ में अभी एस जीफ़ाइ प्रिजेट्ट जो है वो सबसे बड़ा पावर सेंटर जो है वो वही है और एस जीफ़ाइ को वही डिरेक्शन दे रहे हैं वही चला रहे हैं लेकिन क्योंकि उनका कम्मिनिकेशन बहुत जादा में नहीं दे सकते हैं तो उस कंडिशन में सेक्रेटरी जनरल दूसरी पोजीशन है वाइस प्रेजेंट भी हैं वहाँ पे मौजूद है लेकिन जब आप सीयो लेके आएंगे तो सीयो एक नया पावर सेंटर हो सकता है प्रेजेंट एक पावर सेंटर है सेक्रेटरी जनरल ए वो सबसे ज़्यादा powerful व्यक्ति बन जाए गए और कहीं ना कहीं वो SGFI के जो अधिकारी हैं वो माने ना माने कहीं ना कहीं वो अपने जो है वो मनमानी करने लगता है जब किसी के पास power आ जाती है तो उस power का misuse भी होने लगता है और अगर आप कहें कि IS officer बैठे हैं वहाँ पर IPS officer है और state के डारेक्टर जो पूरी state चलाते हैं उनको चलाने वाले जो लोग हैं उन पर CEO कैसे भारी पड़ जाएगा और वो सक्षम होंगे CEO को handle करने में तो हमें थोड़ा सा इसमें doubt है क्योंकि जब power आएगी knowledge आएगी तो संभव नहीं है कि SGFI की ये अधिकारी जो हैं वो सारी चीजों को जान पाएंगे क्योंकि day to day level पर जो activity है वो CEO दोबारा होगी और ये अधिकारी उन सब चीजों से अनभिग्य होंगे आप कह सकते हैं कि जब हम किसी सबोज किसी ministry में एक मंतरी है लेकिन मंतरी के नीचे का जो staff होता है वो PS से लेकर और clerical level तक अगर हम बात करें तो उनके अपने अपने जो हैं वो तरीके होते हैं चीजों को handle करने के और कहीं ना कहीं वो अपनी मरजी भी करते हैं और कहीं ना कहीं वो अपने इंटरस्ट को ध्यान में रखते हुए वो मंतरी को भी कहीं ना कहीं मिस्स गाइड करते हैं आप कह सकते हैं कि स्मार्ट होते हैं मिनिस्टर जो हैं वो politician senior politician होते हैं और दुनिया भर की समझ होती है और रोज हजारों लोगों से उनका मिलना जुलना रहता है और रोज इन चीजों को समझते हैं चुन के आए हैं लेकिन उसके बावजूद भी वो उस ट्रैप में फसते हैं क्योंकि निचले सर तक सभी जानकारियां जो हैं वो उन स्टाफ तक रहती हैं अधिकारियां तक रहत कि आप अगर पिछले कुछ साल SGFI में देखें तो जिस जहां पे पावर जिसके हाथ में पावर थी उस शक्स को वो उस शक्स की अपनी चायत हो या ना हो उस शक्स का अपना लालच हो या ना हो लेकिन उस शक्स के जो इर्द गिर्द लोग होते हैं उनके अपने अपने ला है कि मंत्री मेरा जानकार जो है मंत्री हैं हम यह हैं जो है जो हो अपने तरीके से उनको जो है वह मश्वरें लगते हैं यही ऐसा ही कुछ हो है Dafür में CEO के साथ ही हो सकता है अब यहां पर जब पावर सेंटर जो वो अलग अलग power center बन जाएंगे दो दो तीन तीन चार चार power center बन जाएंगे तो वहाँ पे संभाव ना हो सकती है कि काम improve होने की बजाए वो बिगड़ भी सकता है और जो CEO होगा क्योंकि वो सभी state government के जो लोग हैं उनसे भी deal करेगा तो आप समझे के इस communication में जितनी जानकारी जितनी knowledge जो है वो CEO के पास होगी उससे ज्यादा किसी को भी नहीं होगी वो चाहे office का staff हो चाहे executive committee हो चाहे वो president हो चाहे वो secretary general हो तो यहाँ पे एक थोड़ा सा खत्रे की घंटी है मैं आपको example देता हूँ इंडियन olympic association के हम बात करते हैं इंडियन olympic association में आज अगर हम देखें तो वहाँ पे दो power center इसी वज़ा से बने हैं वहाँ पे secretary general नहीं है नया CEO appoint नहीं किया गया है लेकिन जो joint secretary है कल्यान चौबे वो CEO है acting CEO है हाला के वहाँ पे full time CEO नहीं लेके आ रहे हैं जहां तक हमारी जानकारी है उसके अनुसार जो है वो CEO के अपने expenses salary खर्चे होंगे जो कि आज की डेट में इंडियन olympic जो है वो नहीं उसको जेल नहीं सकती है उन खर्चों को उस वज़ा से CEO नहीं लेके आया जा रहा तो यहां पे देखें के आप भी पिछले कुछ दिनों की बात अगर देखें तो कल्यान चौबे क्योंकि football foundation के प्रेजिडन बन चुके हैं वो चाहते हैं कि वो क्योंकि CEO हैं यहीं पे conflict सबसे जो हैं वो ताकतवर इंसान हैं अद्यक्स के बाद और वो चाहते हैं कि उनकी जो football की team है male female team वो Asian Games में participate करें जो के उनके जो criteria बनाया गया है खेल मंतराले द्वारा उसमें हलाके fit नहीं होते हैं खेल मंतराले का मानना है कि top 8 जो है वो ही team जाएंगे और जबके अगर हम football की बात करें हमारी जानकारी के अंसार male female में एक team जो है वो शायद 10 नंबर पर है और दूसरे जो हैं वो 18 नंबर पर है तो संभावनाएं जो हैं वो बहुत कम हैं लेकिन उसमें एक जो है वो लूप होल है एक page है जिसका फाइदा उठाना चाह रहे हैं कल्यान चौबे वो उसमें ये था कि यदि sports authority और लोग ये समझते हैं कि वो team जो है वो कुछ कर पाना में संभव होगी यानि कि वो अगर top 8 में नहीं भी है लेकिन ऐसा लगता है कि शायद वो अपने जो performance है उसको improve कर सकती है मेडल आ सकती है टौप 8 में आ सकती है तो उस स्थिक्ति में जो है वो उनको team को जो है वो भीजा जा सकता है इसी का फाइदा उठाते हुए कल्यान शौबे जो है वो team भीजना चाते है जबके पिटियूशा जो प्रिजेंट है अध्यक्षा है जो इंडियन olympic की वो चाती है कि जो system बनाया गया है हम उसी system को follow करें और उस system में उस criteria में जो है वो football की दोनों team जो है male female वो fit नहीं बैठती है इसलिए उनको नहीं जाना चाहिए तो ये शिकायत लेकर जो आपने अगर पढ़ा हो पिछले कुछ दिन पहले Times of India ने एक news शापी थी के कल्यान चौबे ज हमिच्छा जो ग्रह मंत्री हैं उन तक जा पहुँचे और उन्होंने जो है वो पिटी उशा से बात की तो आप देखें कि यहां पे भी वो power center का जो इस्तेमाल जो है वो करने की कोशिस कर रहे हैं कल्यान चौबे के वो ही मैंने कहा कि जो उमीदे हैं वो बढ़ जाती है क्य कार होना चाहिए जबके इसके लिए पिटी उशा ने साफ मना कर दिया तो इंडियन ओलम्पिक में यहां दो गुट साफ दिखाई दे रहे हैं आज की रेट में आने वाले समय में क्या होगा यह नहीं कह सकते हाला के दोनों अभी एक फ्रांस में जहां तक मेरी जानकारी है मिटिंग है उसमें दोनों लोग गए हैं तो लेकिन यहां पे दो गुट जो हैं वो बनते दिखाई दे रहे हैं अब यह आने वाले समय में यह जो डिस्प्यूट पैदा हुआ है यह जो एक दरार आई है यह दरार कितनी बड़ी होगी यह समय के साथ पता लगेगा लेकिन आप देखें कि यही चीज हम कह रहे हैं कि कहीं SGFI में तो नहीं होने जा रही है अगर CEO अप्वाइट होता है और वो CEO कहीं एक और पावर सेंटर बन जा इस बात की कोई गारंटी नहीं ले सकते हमें कई स्पोर्ट में लोगों से बात की कि क्या ऐसा संभव है तो लोगों का कहना था कि नहीं Executive Committee आपस में discussion करके कोई अच्छा इंसान लेके आ सकते हैं लेकिन जिसको भी वो लेके आएंगे इस बात की क्या गारंटी है कि वो बदलेगा नहीं और आप Overnight CEO को हटा भी नहीं पाएंगे अगर आपको लगेगा भी कि वो CEO जो है वो ज्यादा powerful हो रहा है तो आप Overnight उनको हटा भी नहीं पाएंगे क्योंकि बहुत सारे काम जो हैं उनके बिना रूप जाएंगे तो यहां पर जो है वो SGFI की Executive Committee को सोचना पड़ेगा समझना पड़ेगा कि जो CEO आप appointment करने जा रहे हैं अपने जो burden है जो काम का pressure है obvious है क्योंकि आपकी state में भी आप को बहुत से काम करने हैं बहुत सी जिम्मेदारियां हैं तो आप उस burden को कम करने के लिए CEO लाना चाह रहे हैं लेकिन क्या ऐसा तो नहीं कि वो CEO आने के बाद आपकी problem जो और बढ़ जाएं पूरा जो हिंदोस्तान का खेल जगत है पूरी जो faderations हों या states हों या और बहुत स बोड़ी सी एतियात बर्षनी पड़ेगी और इन सब चीजों को तो ध्यान में रखना ही पड़ेगा साथ में इंको ये भी देखना पड़ेगा कि एक लाग से डेल लाग रुपे कम से कम अगर मैं CEO की बात करूं क्योंकि जब आप CEO क्वाइट करेंगे तो वो office के पास उसक नहीं होता है तो लखनव में आने के लिए कहीं दूसरी स्टेट से ट्रैबलिंग का खर्चा भी हैड होगा तो आप मान के चलें के एक से डेल लाग रुपया से लिए तो कम से कम यानि के 18 लाग रुपय का एक खर्चा जो है वो SGFI का और बढ़ेगा जबके SGFI पहले ही पैस जो हमने शंका जाई थी वो अपनी जगाए अब देखना है कि आने वाले दिनों में SGFI के जो अधिकारी हैं वो क्या फैसला लेते हैं और क्या मिरने लेता है लेते हैं और अगर CEO आता है तो उस CEO के आने से क्या SGFI का फाइदा होगा या नुकसान होगा ये एक और क्वेस्च ने लिए और दोनों के अधिकारी जो हैं वो अपनी मर्जी से लेके आए एक SGFI और एक इंडियन ओलम्पिक एसोसेशन ये दोनों पर जो हैं वो पूरे देश के खेल जगत की नजरे ठीकी हुई हैं बहुत सारी जिम्मेदारिया हैं और आने वाले एक साल डेट साल में क्या कुछ बदल सकता है और अगर वो बदलेगा तो अच्छे के लिए बदलेगा या बूरे के लिए बदलेगा ये कुछ सवाल हैं जो भविष्य के गर्ब में छुपे हुए हैं अगले एक साल डेट साल में देखना होगा कि ये क्या रुख लेते हैं तो नई जानकारी नई इ है जरूर रखिएगा कि क्या एसजीफ आई को सीओ रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए कहीं ऐसा तो नहीं कि इंडियन ओलंपिक की तरह वहां पे भी दरारें पैदा हो जाएं अगली वीडियो अगली इंफरमिशन अगली जानकारी के साथ फिर मिलेंगे मैं हर्पाल सिंक्रोला कर तक के लिए आप से जाद रिखाओं शुक्रिया